संथाल परिवार। यह एक अच्छा मूर्तिकला है जो एक महान चित्रकार या मूर्तिकार Ramkimkar Baij द्वारा बनाया हुआ अच्छा मूर्तिकला है। Ramkimkar Baij एक अच्छे मूर्तिकार थे। उन्होंने संथाल परिवार नाम का एक अच्छा मूर्ति बनाया है। यह मूर्ति काफ़ी आधुनिक है। यह मूर्तिकला की कोई निश्चित शैली नहीं है। यह मूर्तिकला सीमेंट, बालू एवं कंकड़ों के सहायता से बनाई गई है। यह मूर्तिकला संभवतः दस फीट ऊँची है। शांति निकेतन के कला भवन में, के प्रांगण में यह मूर्तिकला बनाया गया है। Ramkimkar Baij ने इस मूर्तिकला को काफ़ी साधारण ढंग से एवं काफ़ी सुंदर रूप से बनाए हैं। यह मूर्तिकला Ramkimkar Baij ने दो ह्यूमन फिगर्स को दर्शाए हैं। यह काफ़ी जटिल रचना है जिसमें तीन ह्यूमन फिगर्स दर्शाया गया है। यह मूर्तिकला में दो आकृतियाँ अगल-बगल खड़ी हैं। एक कुत्ता तथा एक बच्चा है जो पोल से लटके हुए एक टोकरे में है। औरत आदमी के बगल में चल रही हैं तथा उनके सिर पर बोझा रखा हुआ है। एक कुत्ता आदमी के साथ चल रहा है। यह एक पूरी प्रवासी परिवार तथा श्रम प्रवास का प्रतीक है। यह एक ऐसा परिवार का वास्तविक कटुचित्र है जो भूख के कारण अपनी भूमि को छोड़ने के लिए बाध्य है। यह मूर्तिकला काफ़ी सुंदर माना गया है।
इस मूर्तिकला में Ramkimkar Baij ने बहुत सुंदर ढंग से ग्रामीण दृश्य को दिखाए हैं। इसमें सीमेंट और बालू का अच्छा काम किए हैं। यह मूर्तिकला शांति निकेतन में कला भवन के प्रांगण में स्थित है। यह मूर्तिकला में बहुत ही सूक्ष्म ढंग से एक परिवार को दिखाया गया है, जिसमें दो लोग हैं, एक बच्चे हैं और एक पालतू कुत्ते को दर्शाया गया है। रामकिंकर की मूर्तिकला उनके चारों ओर के सरल लोगों की सोच तथा संलग्नता को प्रतिबिंबित करती है। उनकी मूर्तिकला में एक गतिशील गतिमय मूर्तिकला लगता है। यह मूर्तिकला काफ़ी सरल एवं सुंदर है। Ramkimkar Baij काफ़ी अच्छा मूर्तिकार के साथ साथ अच्छे एक चित्रकार भी थे। उन्होंने बहुत सारे चित्र भी बनाए एवं महान मूर्तिकार भी थे। संथाल फैमिली एक अच्छा मूर्तिकला एवं आधुनिक मूर्तिकला माना गया है।